Friends, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। और आज की आपकी worksheet है worksheet नंबर 105। यह Mathematics की worksheet है जिसमें हम लोग Class 2 की worksheet करेंगे। तो चलिए words with numbers up to 100, मतलब कि हम लोग 100 नंबर तक को सीखेंगे, इस पर काम करेंगे। और आज की worksheet है बिन बोले संख्या बताएं, मतलब संकेतों में आपको संख्याओं को बताना है। चलिए, कह रहा है पाखी और परम, पाखी और परम दो भाई बहन हैं और आज एक नया खेल खेल रहे हैं। परम आंखें बंद करके एक नंबर बोर्ड पर, जिस पर नंबर लिखा है, आप देख सकते हैं यहाँ, वह नंबर बोर्ड की तरफ देख नहीं रहा है लेकिन अपनी उंगली रखता है, जिस पर 1 से 50 तक गिनती लिखी है, उंगली रखता है और पाखी बिना बोले वह संख्या परम को बताती है। आप सोच रहे होंगे भला बिना बोले संख्या कैसे पता चलेगी। इसके लिए पाखी ने माचिस की 50 तीलियां अपने पास रखी हुई हैं। पाखी माचिस की तीलियों से वह संख्या परम को दिखाती है और पाखी ने परम को बताया कि वह 10 तीलियां पूरी होने पर रबर बैंड की सहायता से एक बंडल बना देगी, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। यहाँ देखिए 10-10 तीलियां होने पर वो एक एक बैंड बना रही है। ओके, तो इस तरह से वो संख्या जान जाएगा कि उसने किस संख्या पर हाथ रखा है। तो आप भी यह मज़ेदार खेल खेलकर संख्या का पता लगाइए। खेल खेलने के लिए आप भी परिवार के किसी बड़े सदस्य की मदद से पाखी की तरह अपनी कॉपी या कागज़ पर एक नंबर बोर्ड बनाइए। वह अब अपने साथी को आंखें बंद करके किसी भी संख्या पर उंगली रखने को कहिए। वह संख्या अपनी, वह संख्या अपनी कॉपी में भी लिख लीजिए और माचिस की तीलियों की सहायता से बिना बोले वह संख्या दिखाइए। तो चलिए, जिस तरह चित्र में दिखाया गया है, क्या आपके साथी ने संख्या सही पहचानी? और अपने खेल को नीचे दी गई तालिका में भरिए। उदाहरण, एक उदाहरण आपके लिए दिया गया है, जैसे कि आपने कोई संख्या बताई 19, तो यहाँ 19 का एक 10 तिल्ली का बंडल दिया गया है और उसके बाद 9 तिलियाँ यहाँ दिखाई जा रही हैं, तो ये 19 तिली हो गई। तो अगर उसने सही बताई होगी तो आप यहाँ हाँ या ना लिखेंगे। तो उसके बाद मान लीजिए अगली तिली जो है, अगली तिली आप 15 कर दीजिए, उसके बाद की तिली आप 14 कर सकते हैं और फिर 12 भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप देखिए कि वो सही हो रहा है कि नहीं। तो 15 तिली दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले 10 तिली का एक बंडल बनाएंगे। तो 10 तिली का हम बंडल बनाते हैं।
देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये हो गया। अब इन तिलियों के बंडल बनाने के लिए इसमें हम क्या करेंगे, इसको पतला करके इसके डंडे बना लेंगे। चलिए देखिए ये हो गई तिलियों के डंडे, इस तरह से हो गए। और आप इनको बंडल में ऐसे बांध देंगे रबड़ से, हो गया। तो ये तो दस तिलियां हो गई। अब दस तिलियों के बाद आपको कितनी बनानी है, पाँच बनानी है। तो आप पाँच और कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, हो गया। और अब आप इसमें तिलियों की डंडी लगा दीजिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच, तो इस तरह से पंद्रह तिलियां हो गई। तो इसका आंसर होगा हाँ, ये सही है, इसका आंसर हो गया हाँ। अब आपको चौदह तिलियां दिखानी है, तो चौदह तिलियां दिखानी है तो क्या करेंगे, पहले हम दस तिलियों की एक बंडल बनाएंगे और उसके बाद चार तिली अलग से लगाएंगे। इसमें चौदह थी, चौदह, तो आप दस तिलियों की बंडल बनाइए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, और फिर उसके बाद चार तिलियाँ, एक दो तीन चार। अब इसके डंटी को बनाइए और फिर इसको बांध दीजिए रबड़ से, हो गया। और चार तिलियाँ यहाँ हैं, एक दो तीन चार, हो गया ना। तो इस तरह से माचिस की तिलियाँ होंगी, तो ये चौदह हो गई, ये भी सही है। तो आप इसमें लिखेंगे हाँ। फिर ऐसे ही आपको इसमें करना है, इसमें बारह तिलियाँ थी, आपने याद किया होगा। तो अब बारह तिलियों को हम बनाएंगे, बारह तिलियाँ हैं तो बारह के लिए सबसे पहले दस तिलियों का एक बंडल बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं, हो गया। और उसके बाद दो तिलियाँ रहेंगी, तो अब इसका नेक्स्ट हम हो गया, इसको बांध देंगे और दो तिलियाँ ये रही। तो इस तरह से बारह तिलियाँ हो गई, ये भी सही है। तो आप ऐसे खेल खेल सकते हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग खेल है और इस खेल में आपको मज़ा भी आया होगा। अब कह रहा है कि सोचिए अगर पाखी तिलियों का बंडल नहीं बनाती तो क्या होता, अपनी अध्यापिका को बताइए। और अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों को किसी कागज़ या कॉपी पर माचिस की तिलियों से विभिन्न चीज़ें बनाने के लिए कहिए, जैसे झोपड़ी, नाव, पेड़ आदि। और बच्चों को माचिस की डिब्बी ना दें, केवल तिलियां ही दें ताकि वो जला ना पाएँ। तो बच्चों ये थी आपकी worksheet और आपने पूरी worksheet की, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करें। Thank you.